लीनियर अलजेब्रा का वेक्टर सीखने के बाद आपको दो कॉन्सेप्ट और क्लियर होना ज़रूरी हैं। वो कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, जिसको हम कोऑर्डिनेट्स बोलते हैं। एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस क्या होते हैं और Geometry किस तरीके से हमारे पास लीनियर अलजेब्रा के अंदर इन्वॉल्व होती है। हमारे पास मैं यहाँ पे ये क्या ड्रॉ किया है, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं और इसको क्या बोलते हैं। ये बेसिकली ये वाला है जी हमारा सर्कल, ट्राइंगल, ये हमारे पास आ जाता है एक स्क्वायर, ये हमारे पास आप कह सकते हैं रेक्टेंगल, इसको और भी नाम दे सकते हैं आप, और ये ट्राइंगल इन अ सर्कल। अब इस तरह के ज्योमेट्रिकल शेप्स, यानी कि कोई भी शेप को जब हम स्टडी करते हैं इसको बोला जाता है Geometry. Geometry क्या होती है, आप बेसिकली क्या करते हैं, शेप की स्टडी को बोलते हैं, यानी कि ये जो एंगल है ये कितना एंगल है, उसकी लेंथ कितनी है, ठीक है, इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ कितनी है, सो ऑन सो फोर्थ। लेकिन अलजेब्रा और Geometry जब इकट्ठी होती हैं तो हमारे पास कुछ इस तरीके से एक टू प्लेन कोऑर्डिनेट सिस्टम बनता है। जब हम वेक्टर्स को पुराने ज़माने में देखते हैं तो वेक्टर्स हमारे पास फिजिसिस्ट यानी कि फिजिक्स पढ़ने वाले लोग कहते हैं कि जी वेक्टर कोई भी एक चीज़ है जो एक डायरेक्शन रखती है। से फॉर एग्जांपल मैंने वेलोसिटी की आपको एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, एक डायरेक्शन के अंदर एक स्पेसिफिक स्पीड को वेलोसिटी कहते हैं, स्पीड विद डायरेक्शन, ठीक है। फिजिक्स वाले कहते हैं कि वेक्टर क्या होता है, कोई भी स्पेस के अंदर कहीं पे भी अगर हमारे पास एक डायरेक्शन और एक क्वांटिटी आ जाए उसे हम बोलते हैं वेक्टर। मैथ वाले क्या कहते हैं, मैथ वाले कहते हैं कि ये जी दो कोऑर्डिनेट्स हैं, for example x comma y, दो कोऑर्डिनेट्स हैं और ये जो है ये वेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे? से फॉर एग्जांपल आपके पास ये कुछ इस तरीके से कोऑर्डिनेट सिस्टम है, आप अगर इसको हॉरिजॉन्टल लाइन एक ड्रॉ करें और एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करें, और वर्टिकल लाइन के ऊपर आप लिखते हैं कि ये है वाई एक्सिस, हॉरिजॉन्टल है आपके पास एक्स एक्सिस, ठीक है। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये नीचे नेगेटिव वाई हो जाएगा, ये नेगेटिव एक्स हो जाएगा। अगर यहाँ पे सेंटर को इसको ज़ीरो बोल दें और इस साइड पे हो नेगेटिव, इस साइड पे हो पॉजिटिव चीज़ें, then actually you can draw these two coordinates और आप अपना वेक्टर को भी ड्रॉ कर सकते हैं। फिर हमारे पास आते हैं कंप्यूटर साइंस वाले, जो एज ए डेटा साइंटिस्ट आज आजकल आपके सामने है, जिसको सी एस बोला जाता है। कंप्यूटर साइंस के अंदर लोग कहते हैं कि जी वेक्टर क्या है, ये एक लिस्ट ऑफ नंबर है, ठीक है, यानी कि दो और तीन है। ये वही चीज़ कि दो जो है हमारे पास एक्स है, तीन हमारे पास वाई है। कंप्यूटर साइंस वाले कहते हैं कि ये चीज़ है, मैथमेटिक्स वाले कहते हैं कि हमारे पास एक्स और वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर इसको लिखा जाए तो ये वेक्टर है, और जो हमारे पास फिजिक्स वाले हैं वो कहते हैं कि ये हमारे पास एक एरो है। तो अगर मैं आपको बताऊं कि वेक्टर क्या है, वेक्टर आप यही समझ लें कि आपके पास लिस्ट ऑफ नंबर है in a specific direction for sure. मैं इसको बताता हूँ कि ये कैसे आएगी। आपके पास टू और थ्री आपके पास आ जाती। फॉर एग्जांपल आप नमपाई अरे जो है वो इस तरीके से ड्रॉ करते हैं, टू थ्री फोर और सो ऑन, बाकी एंड तक जाता रहता है, और ये आपके पास कोऑर्डिनेट सिस्टम है। And now if you see in this system, यहाँ पे अगर आप गौर करें आपके पास ज़ीरो है, मैं यहाँ पे तीन चार पाँच ये लगाता हूँ, एक दो तीन चार पाँच, ये वाला सिस्टम दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। तो एक बहुत बड़े फिलोसोफर और मैथमेटिशियन गुजरे हैं जिनका नाम है डिकार्टिस, ठीक है, इसको बोलते हैं Rene Descartes, Rene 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 Descartes. Rene Descartes जो हैं, इन्होंने पंद्रह सौ छियानवे से लेके आपके पास सोलह सौ पचास तक मैथ के अंदर और फिलॉसफी के अंदर बहुत कारनामे सर अंजाम दिए हैं। और यूजुअली आपको पता है कि जो बंदे फिलोसफर होते हैं तो वो मैथमेटिशियन ज़रूरी होते थे। रीज़न क्या होती है, लोग कहते हैं कि जी मैथ जो है वो नेचर की ज़ुबान है। इन्होंने इस चीज़ को प्रूव किया। रेने डिकार्टस ने क्या किया, उन्होंने बोला जो वेक्टर हमारे पास एक्स और वाई है, ठीक है, या हमारे पास एक डायरेक्शन वाली चीज़ है, या हमारे पास कोई भी अगर एक्स और वाई इस तरीके से भी लिखा जाता है, I am just giving an example, तीनों पॉइंट ऑफ व्यू को अगर देखा जाए, ये तीनों पॉइंट ऑफ व्यू दुरुस्त हैं। अगर आपके पास एक्स और वाई की वैल्यू आती है तो आप क्या करें, एक एक्स एक्सिस का प्लेन बनाएं जो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, इफ यू सी हियर, ये वाला प्लेन, एक्स एक्सिस ऐसे रखें, वाई को इसके पैरेलल कर लें, ठीक है। आप एक्स को भी यहाँ रख सकते हैं, लेकिन यूजुअली क्या है, कन्वेंशनली एक्स को इस तरीके से लगाया जाता है, वाई इसके ऊपर इस तरीके से आती है। तो रेने डिकार्टस ने यहाँ पे बोला कि अगर आपके पास एक्स और वाई की वैल्यू मौजूद है, से फॉर एग्जांपल मेरे पास जो वैल्यू है वो है दो और तीन या दो और तीन इस तरीके से, तो उन्होंने बोला कि आप एक्स की ऐसे लाइन लगाएं, अगर वो जीरो है तो जीरो यहां से स्टार्ट करें, नेगेटिव है तो लेफ्ट साइड पे चले जाएं, पॉजिटिव है तो राइट साइड पे आ जाएं। उन्होंने बोला कि आप एक्स दो हिंसे मूव करें, जीरो से वन और टू, ये आ गया आपका एक्स की वैल्यू टू, ठीक है। फिर आप जो दूसरा पॉइंट है आपके वेक्टर का दैट इज थ्री, अब आप ऊपर को मूव करें तीन, zero one, zero one two three, ये आ गया तीन। अब आप क्या करेंगे, बेसिकली आप यहां पे एक पॉइंट आपके पास आ जाएगा इन दोनों को मिला के, और इस पॉइंट को आप कोऑर्डिनेट सिस्टम के थ्रू शो कर सकते हैं। और इसको, इन कोऑर्डिनेट्स को हम एक स्पेसिफिक नाम देते हैं, जो नाम है इसका वो है यहीं इन्हीं के नाम से निकला हुआ Cartesian coordinates.
ठीक है। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट क्या है कि जब आप अलजेब्रिक कोई भी वैल्यू यानी कि वेक्टर को जब आप ड्रॉ करते हैं टू डी प्लेन के ऊपर, two dimensional plane, two dimensional plane क्या है कि एक एक्स है एक वाई है, और बेसिकली जब आप किसी पेपर पे किसी चीज़ को ड्रॉ करते हैं वो टू डायमेंशनल है, या तो आप ऊपर से नीचे जा सकते हैं या लेफ्ट से राइट जा सकते हैं, ठीक है, और मतलब इसी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, या ऊपर से नीचे या इधर से इधर। तो इस वजह से इन्हें हम टू डायमेंशनल प्लेन कहते हैं। अगर आप रियल लाइफ के अंदर देखें तो जहां पे हम बैठे हुए हैं हम थ्री डायमेंशन प्लेन में, हम राइट टू लेफ्ट भी जा सकते हैं, ऊपर से नीचे भी, और इन एंड आउट भी जा सकते हैं, ठीक है। सो टू डायमेंशन प्लेन जो है पेपर के ऊपर है। वो कहते हैं कि अगर आप इस पर ड्रॉ करें और आपके पास कोई स्पेसिफिक वेक्टर इस तरीके से आ जाए, जैसे हमारे पास यहाँ पे आया ये वाला vector, I will just redraw this, sorry, okay, यहाँ पे ये वाला जो मेरे पास वेक्टर आया है, अगर इसको यहाँ पे ड्रॉ किया जाए, मैंने तो बहुत गंदा सा ड्रॉ कर दिया है, but I will try to do it in neat way. ये जो वेक्टर हमारे पास आया यहाँ पे इस जगह पे, इस वेक्टर को अगर हम ड्रॉ करें तो ये टू डायमेंशन प्लेन में आता है, और इस वेक्टर के जो पॉइंट्स हैं इनको हम कार्टेशियन coordinates बोल सकते हैं, कार्टेशियन, cartesian coordinates, ठीक है। अब आपने एक काम करना है, कार्टेशियन coordinates की डेफिनेशन देखनी है कि ये क्या होते हैं, cartesian coordinates. और ये बेसिकली जब आप किसी एक वेक्टर को ड्रॉ करते हैं ऑन टू डी प्लेन तो इनको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट बोला जाता है। बाय द वे यहाँ पे आई है, नॉट ई, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट इन्हें बोला जाता है। और यूजुअली लोग इन कार्टेशियन coordinates की बेस पे आजकल डेटा विजुअलाइजेशन कर रहे हैं, और ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट हैं जो आपको स्कैटर प्लॉट भी बना के देते हैं, ठीक है। आपको समझ आ गई। अब अगर आप गौर करें, मैंने कोई प्लॉट बनाना है तो मैं सिंपली क्या करूंगा, मेरे पास अगर कोई वैल्यू होगी with direction, I can actually draw that plot. मैं यहाँ पे एक प्लॉट बनाता हूँ, आपको मैं दिखाता हूँ। ये इस तरीके से ऊपर से नीचे आया, लेफ्ट टू राइट गए, ये मेरे पास एक्स है, ये वाई है। और अगर मैंने कोई भी चीज़ ड्रॉ करनी है, now if I have a coordinate system, यानी कि माइनस फाइव थ्री का पॉइंट मेरे पास है, तो मेरे पास ज़ीरो यहाँ पे है, तो माइनस फाइव मैं इस साइड पे पाँच मूव करूँगा, और ये जो पाँच है ये बेसिकली आप इक्वली, इक्वली डिवाइड करते हैं ऑन अ ग्राफ पेपर, या आपके पास सिस्टम होता है जिसकी बेस पे आप इनको इक्वल डिस्टेंस में डिवाइड कर लेते हैं। तो माइनस पाँच अब मैंने इस जगह की बजाय इस साइड पे मूव करना है। Now I will see one two three four five, क्योंकि माइनस फाइव ये है, ये minus one, minus two, minus three, minus four, minus five ये हो गया।
यहाँ पे और थ्री ऊपर को, तो ये मेरे पास जो जो वेक्टर बनेगा वो ये वाला बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से कार्टेशियन कोऑर्डिनेट की बेस पे आप एक ज्योमेट्रिकली ज्योमेट्रिकली एक वेक्टर को ड्रॉ कर सकते हैं और वो जो वेक्टर है वो बेसिकली आप इजीली देन डिफाइन कर सकते हैं विया Geometry या टू डी प्लेन के ऊपर, ठीक है। और जब मैं टू डी प्लेन की बात कर रहा हूं और कार्टेशियन कोऑर्डिनेट साथ में दे रहा हूं तो टू डी प्लेन को अक्सर औकात आपने देखा होगा मैथमेटिक्स में इस तरीके से एक लाइन लगाई जाती है, फिर बाद में आर लिखा जाता है और फिर इसके ऊपर टू लिखा जाता है, अगर आपको याद हो इस तरीके से। ये टू डायमेंशनल प्लेन की बात हो रही है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे ये पीछे लाइन है और साथ में आ रहा है, या आर का जो पिछला डंडा है इसे थोड़ा सा मोटा करके इस, इस तरीके से लिखा जाता है। ये हो गया टू डायमेंशनल प्लेन। इसी तरीके से अगर हमारे पास थ्री डायमेंशनल प्लेन आएगा then we can write it like this, ठीक है, या लाइक दिस, ओके। तो ये हमारे पास बेसिकली कार्टेशियन coordinates की बेस पे हम किसी भी वेक्टर को अच्छे से ड्रॉ कर सकते हैं। यहां तक आपको क्लियर हो गया कि वेक्टर किस तरीके से हमें हेल्प आउट करता है whenever we are learning algebra, और अलजेब्रा के अंदर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट जो है वो बहुत ज़रूरी हैं। अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और यहाँ पे देने वाला हूँ।